दोस्तों, अपने देश में बैंक की हालत क्या है ये आपको तो पता है, लेकिन ये सब बैंक जो डूबते जा रहे हैं उसका रूट कॉज क्या है? मैं अपने एक्सपीरियंस से अपने आसपास के लोगों को देखने के बाद और मेरा ओपिनियन जो निकला वो जो है कंप्लीट कंक्लूजन जो है इस वीडियो में शेयर करने वाला हूँ, आपको बताने वाला हूँ कि आखिर क्या रीज़न है कि बैंक में जो है npa account इतना ज़्यादा हो जाता है और लोग जो है लोन लेते हैं तो पैसा नहीं चुकाने का जो है सबसे बड़ा कारण क्या है, इस वीडियो में आपको डिस्कस करने वाला हूँ। इसलिए इस वीडियो को देखिए, समझिए, आपको पक्का फ़ायदा पहुँचाने वाली है। हेलो दोस्तों, मैं हूँ अजय और आप देख रहे हैं AS Informer। देखिए, बड़े लेवल की बात हो या छोटे लेवल की बात हो, रूट कॉज जो है मेरे समझ से दोनों का सेम सेम है। अब अगर मैं बात करता हूँ अभी फ़िलहाल जो yes bank हुआ है तो इसका पैसा डूबने का कारण है कि बड़े-बड़े कंपनियां, ऐसे कंपनियां जो कि प्रॉफिटेबल नहीं थी, उसमें जो है yes bank ने पैसा दिया और वो रिटर्न नहीं हो पाया। एक बात मुझे बताइए, ये तो बड़े लेवल की बात हो गई, अगर छोटे लेवल की संख्या करें तो इसकी भी कम नहीं है। अगर छोटे-छोटे लोन की मैं बात करूं तो इसकी भी संख्या अपने देश में बहुत ज़्यादा है, लेकिन वो जो है लोन देने का जो प्रोसेस है उस प्रोसेस पे अगर गौर करिएगा तो आपको ऑटोमेटिकली समझ में आ जाएगा कि आखिर क्या रीज़न है, क्या प्रोसेस होता है। जनरली जो है मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि सारे बैंक वाले कर रहे हैं, जो इसमें जो है खुलासा करने वाला हूँ, जो एक्सपोज करने वाला हूँ, वो चीज़ जो है ये सभी पे अप्लीकेबल नहीं है। बहुत अच्छे अच्छे बैंक भी हैं, बहुत अच्छे अच्छे ब्रांच के मैनेजर भी हैं जो कि सही से वर्क कर रहे हैं, लेकिन मेजोरिटी जो है मेरे समझ से, मेरे आसपास मैंने देखा कि अगर 10 बैंक उठा के लेते हैं, मान लीजिए पिकअप करते हैं, तो उसमें से 8 बैंक का यही हाल है। तो क्या समझ सकते हैं इससे कि पूरे इंडिया में जो बैंक का सिस्टम है, हो सकता है कि हमारे कंट्री में या हमारी साइड जो है इस टाइप का प्रोसेस होता होगा, गलत होता होगा, दूसरे साइड नहीं होता होगा, या आपके साइड नहीं होता होगा, आपके स्टेट में भी नहीं होता होगा। लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ कि यहाँ प्रॉब्लम है बीच का एजेंट। मैं आपको बराबर जो है एक वीडियो में बताया था, जब भी लोन की मैं बात करता हूँ तो वहाँ पे ये होता है कि जो लीगल नहीं है, एकदम कम्प्लीटली जो है गलत है। और वो प्रोसेस क्या है कि कस्टमर जिनको लोन लेना है उनको, और जो बैंक का मैनेजर होते हैं जो लोन अप्रूव करते हैं, एक तरह से कह सकते हैं बैंक का जितने भी ऑफिसर या स्टाफ हो गए, इनके बीच में एक एजेंट होता है और वो एजेंट जो है वो डिसाइड करता है किसको लोन देना है। इसकी बात जो है मैनेजर भी सुनते हैं, इसकी बात मजबूरी में कस्टमर को सुनना पड़ता है। अगर कस्टमर डायरेक्ट चाहे कि लोन ले ले तो शायद इसमें से जो है 10% को लोन डायरेक्ट मिलता है, 90% लोगों को जो है रिजेक्ट कर दिया जाता है, साथ ही साथ जो उनको तो बैठने नहीं दिया जाता है, भगा दिया जाता है। अब एक बात बताइए कि सोच के देखिए कि कस्टमर के प्रोफाइल पे लोन देने की मैं बात करता हूँ, तो अगर बड़े बैंक की मैं बात करता हूँ, हाल फिलहाल जो बैंक सब जो है उसको नुकसान हुआ, इसकी मैं बात करता हूँ। तो गौर कीजिए कि ये सब जो ऐसे बिजनेसमैन को या ऐसे बिजनेस को लोन दे रहे थे जिनका बिजनेस अच्छा नहीं चल रहा है, ऑलरेडी नहीं चल रहा है, इसके बावजूद उनको ऐसा ऐसा लोन मिला, मतलब क्या उसके प्रोफाइल को देख करके लोन नहीं दिया गया, बल्कि बीच में कोई ना कोई ऐसा मीडिएटर होगा जो कमीशन की बात करता है, जो घूसखोरी की बात करता है और इसके बाद जो है डील को फाइनल करता है। बैंक वाले जो है ऑफिसर जो भी होते हैं या बैंक के मैनेजर हो गए या स्टाफ हो गए जो भी हैं, वो लोन को अप्रूव करवा देते हैं। और जो लोन लेते हैं उनका चूँकि बिजनेस तो अच्छा चल नहीं रहा है, काम अच्छा चल नहीं रहा है, तो उस पैसे को सही से रिटर्निंग देते नहीं है तो बैंक को मिलेगा कहाँ से। ये तो बड़े लेवल की बात हो गई। चलिए अब मीडियम लेवल या छोटे लेवल की बात करते हैं जो कि हमारे और आपके लिए है, जो कि आप भी अपने आसपास ज़रूर देखेंगे और पाएंगे कि मैं जो बोल रहा हूँ शायद सही होगा, और सही होगा तो भी आप नीचे कमेंट सेक्शन में मेंशन करिएगा। अगर मैं गलत होऊंगा तो आप बताइए कि आपके एरिया में जो है मैनेजर जो है या बैंक वाले जो है बिना किसी घूस का भी जो है लोन को अप्रूव कर दिए हैं। तो ये मेरे लिए बहुत अच्छी बात है और लोगों की ये पहल होनी चाहिए कि विदाउट घूस जो है लोन को अप्रूव किया जाए। और मैं जितने भी बैंक मैनेजर हैं, बहुत सारे बैंक मैनेजर से जो कांटेक्ट में रहते हैं, आते रहते हैं, मुझे मेल भी करते हैं, सोशल मीडिया पे भी जो है मैसेज करते हैं, मैं उन लोगों से रिक्वेस्ट करूँगा कि आप लोग अपने ब्रांच में जितना कोशिश हो सके कस्टमर के या यूजर के प्रोफाइल के आधार पर जो लोन को अप्रूव कर दें। चलिए यहाँ पे हो क्या रहा है, छोटे छोटे लेवल की मैं यहाँ पे केसीसी की मैं बात उठा के ले लेता हूँ जो कि किसान के लिए है। केसीसी लोन का मतलब क्या होता है कि जिनके पास ज़मीन है, जो किसान हैं, उनको जो है फसल जो है बोने से लेकर के फसल कटने तक के लिए अगर पैसे नहीं हैं तो लोन लेंगे बैंक से। लेकिन रियलिटी क्या है, ग्राउंड की रियलिटी क्या है कि किसान आते हैं, बैंक में जाते हैं, डायरेक्ट लोन लेने की कोशिश करते हैं, लोन उनको नहीं मिलता है। वही किसान किसी बैंक के एजेंट को पकड़ते हैं, एजेंट वहाँ पे परसेंटेज और कमीशन की डील करता है, वो एजेंट जो है कुछ परसेंटेज जो है बैंक के स्टाफ को देते हैं, उनका लोन अप्रूव हो जाता है। अब मुझे एक बात बताइए कि अगर 15 से 20 परसेंट के लोग बात करते हैं, एक लाख रुपया अगर लोन लेते हैं लोग, जनरल छोटे लेवल की मैं बात करता हूँ, तो अस्सी हज़ार रुपया मिलता है किसान के हाथ में, बीस हज़ार रुपया गायब हो जाता है। जब ये हाल है तो बताइए कि वो बीस हज़ार जो है गायब तो हो गया, लेकिन किसान को जो इंटरेस्ट चुकाना है वो एक लाख का एक लाख पे चुकाना है, ना कि अस्सी हज़ार पे चुकाना है, क्योंकि लोन लेने वाले जो उसमें अमाउंट लिखाएगा वो तो लिखाएगा एक लाख रुपया, बीस हज़ार रुपया तो इधर उधर में चला गया है ना। तो अब ये बताइए अस्सी हज़ार पे काम करेंगे, एक लाख चुकाएंगे, क्या ये पॉसिबल है कि सही से हो सकता है? और ये छोटे लेवल की मैं बात कर रहा हूँ, यहाँ से उठाइए और बड़े लेवल की मैं बात करता हूँ तो वहाँ पे भी सब में ऐसा ही हाल है। और ये जो है मैं ये हंड्रेड परसेंट कन्फर्म नहीं कर रहा हूँ कि हर ब्रांच में हो रहा है, पहले मैं ये जो क्लियर कर देता हूँ।
लेकिन मेजोरिटी ऑफ पीपल से मैंने पूछा है, लोगों से एक्सपीरियंस लिया है, ओपिनियन लिया है, वो जो जो लोग लोन लिए हैं वो लोग जो बता रहे हैं कि हाँ भैया जब तक एजेंट बीच में नहीं आया तब तक ऐसा नहीं हुआ, जो कि पूरा का पूरा गलत है। अब होना क्या चाहिए? होना ये चाहिए कि अगर जैसे गवर्नमेंट जो है इतने चीज़ों पे ध्यान दे रही है, कह रही है कि चलिए बिजनेस को बढ़ावा देना है, डिफरेंट डिफरेंट टाइप के लोन दे रहे हैं, लेकिन ये लोन दे रहे हैं डायरेक्ट ऊपर से अनाउंस योजना बन गया, लेकिन ग्राउंड रियलिटी में जो है स्टाफ होते हैं, बैंक के मैनेजर होते हैं, जितने भी लोग होते हैं बैंक से मिले जुले, वो लोग जो है कमीशन खा जाते हैं। और इस चीज़ पे गवर्नमेंट को ध्यान देनी चाहिए कि इन लोगों को बिचौलिए जितने भी होते हैं, बीच टाइप के एजेंट होते हैं, उनको कैसे हटाया जाए, या कोई ऐसा ही जो है सॉलिड प्रूफ जो है लाना चाहिए, इनको रास्ता निकालना चाहिए कि कस्टमर के प्रोफाइल के बेस पे अगर जिनका जो है कस्टमर का प्रोफाइल, जैसे कि जिनका इनकम टैक्स रिटर्न भरा जा रहा है, अगर दूसरे लोन की टाइप करते हैं, या किसान है तो जेन्युइन जिनके पास ज़मीन है, जेन्युइन में ज़मीन है, उनके पास जो है अगर है ज़मीन तो उनको डायरेक्ट लोन दिया जाए। और जिनके पास जो है अगर प्रोफेशनल बिजनेस की मैं बात करता हूँ, जिनका इनकम टैक्स रिटर्न भरा जा रहा है तो उनको लोन दिया जाए। बीच में जितने भी घूसखोर हैं उनको कैसे हटाया जाए, इस पर गवर्नमेंट को ध्यान देना चाहिए। इसीलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि इस वीडियो को जितना पॉसिबल हो सकता है शेयर कर दीजिए, ताकि लोगों में ये जागरूकता फैले, लोग इस पर ध्यान दें। और अगर आपको लगता है कि मेरा कंटेंट अच्छा है तो इस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। एनीवे, मिलते हैं अपडेटेड इन्फॉर्मेशन के साथ नेक्स्ट वीडियो में।